नमस्कार दोस्तों मेरा उन्सास्त्री सवगत करता हूं आपका एक बहुत इंट्रेस्टिंग टोपिक के बारे में हम चर्चा करेंगे गुरु गरह की सभी घरों के साथ यूती बहुती सरल तरीके से कम सब्दों में आपको बताने जाना हूं कि गुरु गरह के अगर सुक्र क मंगल की यूती गुरु बुध की ओटी गुरु सनी की यूति अधवा गुरु रहु की यूती यालिंग्णस तब किस तरफ डिकसे बारे में हम चर्चा करेंगे颡़ को दोस्तों बीडियो को स्टर्ट करने से पहले कुछ चीज आपको बटाने जा रहा हूं ताकि आपको यह वीडियो असानी से समझ में आ जाए जब भी हम किसी गरों की यूति को देखते हैं तो सबसे हमें देखना है कि दोनों गुरों में कितना उनकी क्या वस्ता है यानि सपोज गुरू बाला वस्ता में हुए जिरो से तीन पाच यह उनकी डिगरी हुई और सुक्र जो है पू 100% रिजल्ट देंगे तो दोनों का जो कॉंबिनेशन होगा यूति का उसमें फरक हो जाएगा यहां पे शुक्र के परवाव जादा देखने को मिलेंगे और गुरू के कम अगर दोनों के दोनों की डिगरी एक ही हुई दोनों ही मरतवस्ता में है या दोनों ही वर्दवस्त में दोनों ही पून की सो रवस्ता में तो फिर यूति के रिजल्ट कम हो या ज्यादा पर शटिक होंगे इसी परकार गुरू किस अगर डिगरी का डिफ्रेंस कम है सपोज करो गुरू और सुग्रू के बीच में अगर इस डिगरी इस यूति के अंदर अगर साथ पांच छे चार तीन या फिर दो एक जितने कम डिगरी का डिफ्रेंस होगा वो यूति उतनी ही मजबूत मानी जाएगे और उसके उतनी अच्छे रिजल्ट होंगे चा सकरात्मक हो या नकरात्मक पर रिजल्ट जो होंगे बहुती परभावसाली होंगे भाव में कोई भी घर है कोई यूती अगर अच्छे भाव में है यानि अगर परतम दुरुत्ते चतुर्थ पंचम सब्तम नवम दसम और एक अदस इन भाव में हैं कोई यूती तो वह अपने रिजल्ट अगर अच्छे साइन में है और दोनों कारक हैं तो अच्छे रिजल्ट देंगे इसकी यह तो वो अपने खरापल देने के लिए बात दे होगी तो दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं गुरू और सुक्र देखिए गुरू और सुक्र दोनों ही गुरू है जहां गुरू को ग्यान का कारक माना जाता है धन का कारक माना जाता है समरद्दी का कारक माना जाता है गुरू से जुड़े हुए हैं और सुक्र और गुरू की यूति अच्छी ही माने गई हैं अगर केंद्र त्रिकोन में हैं दोनों के दोनों की सोर पून की सोर अबस्ता में हैं तो डेपिनेटली ऐसा व्यक्ति समाज में तो मान-शम्मान प्राप्त करता ही है उस व्यक्ति का ओरा स्ट्रोंग होता है ग्यानी होता है व्यक्ति विद्वान होता है और साथ ही साथ मेट्रियल शुक भी उसको मिलता है जिन्द के अंदर तमाम शुक भी वह भोगता है अपने ग्यान से तो गुरू और शुक का कारक होता है, गुरु को पिता का कारक माना जाता है, गुरु को गुर्मेट महकमे का कारक माना जाता है, राजा का कारक होता है सूर्ये, तो गुरु और सूर्ये होने का करण ऐसा जातक, परभाव साली, समाज में मान सम्मान प्राप्त करता है, परिवार को चलाने माला, और अपने मानत से, अपनी मानी से, अपने ग्यान से, जिन्द की के अंदर तमाम सुख प्राप्त करता है, गुरू और सूर्य की यूति भी सास्तरों के अंदर बहुत अच्छी मानी जाती है, अब यहाँ पर बात यह है कि दोनों के बीच में अगर डिफ्रेंस होगा, तो बहुत जिस चेतर में भी एक जूरू चंदरमा की यूति होगी, अब जहाँ पर दरस्टी देंगी, उससे रिलेटिट जातक को पहुत फैदा होगा, जैसे चोते द्धाओं में अगर गूरू चंदरमा की यूति है, तो ऐसा वेकति जिन्दके के अंदर हर चीज क्यूसे प्राप्ति होती है, हर सुक उसे मिलता है, और समाझ में भी मान समान प्राप्त करता है, धन्वान होता है, विभायक जीवन अच्छा, संतान सुक, अच्छी पढ़ अच्छी सायन में है यानि अगर वर्चिक सायन में है वर्चिक रासी में है या फिर धनू रासी में है दोनों कारक है तो यह धरम थभजा का योग ऐसा वेक्ति अध्धात्म की तरब जुकाव होता है वेक्ति का विद्वान होता है वेक्ति और गुरु केतु की यूति पहुत अच्छा फल देती है जातक को यहां पर खराब फल नहीं देंगी गुरु चंडाल का दोस्ट जभी लगेगा अगर गुरु और केतु दोनों के यहां पर खराब हैं मतलब मारक हैं खराब साइन में बैठे हैं 6-8-12 में बैठे हैं किसी पापगरे से दरस्ट है तो यह उती खराब फल देगी पढ़ाएगा ग्यान नहीं हो गया ऐसे जातक को और साती सात जो है गुरु केती की यूति होने के कारण भगवान में बिलिव यहां बनी है जैसे मैं पंचम भव को लेकर बोलना हूँ और साती साथ शिक्सा की तरफ से देखा जाता है तो अगर गुरु केतु यहां पर खराब हैं तो संतान में लेके चिंता होगी और साती सात संतान के साथ साथ जातक को पढ़ाई में दिक्कत आएगी इसी के विपर तक समाज में भी मान सम्मान परप्त करने वाला होगा, तो ये भी देखा जाता है कि किस भाव में कोई यूती बन रही है, गुरू और मंगल, गुरू आपके ज्ञान का करक है, मंगल आपका फिजीकल पराकरम का करक है, आपकी मेहनत का करक है, सहस का करक है, तो जब गुरू ही पर मंगल की यूती बनती है और दोनों अगर केंड्र तिर्कोन में हो अच्छे साइन में हो तो anymore तो ऐसा वहक्ति महंति भी होता है और Œ्यानिग सब्सक्राइब तो गूरु मंगल की यूती होने के और टेकनिकल वानी का कारक होता है, शाती साथ व्यापार का कारक होता है, तो गुरु और बुध, इसमें आपको पहुत अच्छ रिज़्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि एसा व्यक्ति, पढ़ाई पहुत अच्छी होती है, और बुध्धी पहुत तेज होती है, और ग्यानवान होता है जातक अपनी बुद्धी से और अपनी ग्यान से अपने भाग्योदे करने वाला होता है जातक को जिन्द की कंदर तमाम सुख प्राप्त होता है बर ये यूति छी आट बारा में न हो और पापगरे से दरस्ट न हो गुरू सनी गुरू ग्यान का कारक स तो ऐसे जातक जो गुरू सनी के अगर यूती होती है ये भी अच्छा ही माना जाता है एक व्यक्ति अच्छे करम करने वाला होता है समाज में ऐसे व्यक्ति को पहुत अच्छा माना जाता है विद्वान होता जातक और गुरू सनी के यूती होने के कारण ऐसे जातकों को न्य बावबी आपको अच्छे देखने को ही मिलेंगे गुरु राहू। इसे गुरु चंडाल योग होता है। और गुरु और यूती राहू भरम का कारक मना जाता है। तो यहां पे देखा जाता है कुछ देखाने वाला जाता। या आपने ग्यान को ज़्यादा दिखाना एक व्यक्ति आपने देखा होगा जो हमेशा अपने आपको बहुत ज़्यादा दिखाने की कोशिश करेगा क्योंकि राहु जो है भरम का कारक होता है तो गुरु ग्यान का कारक है तो अपने ग्यान को बिना मतलब दिखाना या कम ग जातक को इस गुरु में राँ का अंतर हो या रहु में गुरु का अंतर हो परीश्वाणियों का भी सामना करना पड़ता है खासतोर से सिकसा से रिलेटड, धन से मेरा, संथान ऐसे में जातक को थोड़े से खराभ फल देखने को मिलेगे हो अप दोनों की यूती में अगर डिफ्रेंस कम हो गुरू बल्वानों और रहू की डिगरी जादा ना हो या फिर दोनों के विच्वें डिफ्रेंस कम हो तो फिर ये यूती ना के बराबर अपना फल देगी तो दोस्तों मेरी विडियो गर अच्छी लगी तो लाइक करना चैनल को स